हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम टेक्सटाइल में कृत्रिम रेशा नायलॉन को पढ़ने वाले हैं। तो आइए देखते हैं नायलॉन क्या होता है। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ताप सुनम्य या संश्लेषित रेशा नायलॉन, जिसको इंग्लिश में कहते हैं थर्मोप्लास्टिक और सिंथेटिक फाइबर नायलॉन। इसमें देखते हैं वैज्ञानिकों के अथक प्रयास, परिश्रम व ज्ञान ने बिना प्राकृतिक रेशों या प्राकृतिक पदार्थों के उपयोग से ही विशुद्ध रूप से केवल रासायनिक तत्वों के द्वारा ही ऐसे रेशों की खोज की है, जिसकी मजबूती, टिकाऊपन, अस्थायित्व, चमक, कार्यक्षमता, विलक्षण प्रतिस्कंदता एवं तन्यता का मुकाबला कोई दूसरा रेशा नहीं कर सकता। क्योंकि ये जो नायलॉन हमारा है, ये जो नायलॉन रेशा है, यह रेशा किसी प्राकृतिक पदार्थ से नहीं बना है, इसलिए इसको कृत्रिम रेशा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? कृत्रिम रेशा भी कहते हैं। और इसके कई नाम भी हैं, जैसे कि आप लोगों को दिख रहा होगा कि नायलॉन को जादुई रेशे भी कहते हैं, मैजिक फाइबर्स, तथा सुगम जीवन रेशे, इजी लाइफ फाइबर भी कहते हैं। ताप सुनम्य रेशे पॉलीमर रसायन से निर्मित किए जाते हैं। ये जो नायलॉन होते हैं, नायलॉन एक ताप सुनम्य रेशा है, तो यह किससे निर्मित होता है? यह पॉलीमर रसायन से निर्मित होता है और इसीलिए इसको कृत्रिम रेशा कहते हैं, क्योंकि यह पॉलीमर रसायन से या रासायनिक तत्वों से निर्मित होता है, तो इसलिए हम इसको कृत्रिम रेशा कहते हैं। अब हम थोड़ी सी नज़र डालेंगे इसके उद्गम और इतिहास पर। नायलॉन का रेशा बीसवीं शताब्दी की अनुपम then है। नायलॉन की खोज का श्रेय doctor Wallace H Carothers, doctor Wallace H Carothers को जाता है, जो ड्यूपोंट कंपनी में एक प्रमुख रसायन शास्त्री थे। अगर पूछेगा कि नायलॉन के जन्मदाता कौन हैं, तो डॉक्टर वैलेस एच कैलो कैरोथर्स, ठीक है। और ये कौन थे? ये एक अमेरिका में एक कंपनी थी, ड्यूपोंट कंपनी, उसी में ये रसायन शास्त्री थे। इसके बाद सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में अमेरिका की ड्यूपोंट कंपनी ने अनुसंधान के द्वारा पॉलीमर नामक रसायन का आविष्कार किया। और पॉलीमराइजेशन का अर्थ क्या होता है, इसको देखेंगे तो पॉलीमराइजेशन का अर्थ है अणुओं को एक श्रृंखलाबद्ध रूप में एकत्र करना। कभी-कभी ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है इस टाइप का कि पॉलीमराइजेशन का क्या अर्थ है, तो उसमें हम बताएंगे कि अणुओं को एक श्रृंखलाबद्ध रूप में एकत्र करना, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं, सन 1935 ईस्वी में जो पॉलीमर बने थे वो किसके बने थे? तो वह हेक्सामेथिलीन डाईएमीन तथा एडिपिक एसिड या एडिपिक अम्ल, ठीक है, हेक्सामेथिलीन डाईएमीन तथा एडिपिक अम्ल से मिलकर बने थे। इन दोनों रसायनों में कार्बन के कितने परमाणु थे? छः छः, मतलब जो हेक्सामेथिलीन डाईएमीन था इसमें भी कार्बन के छः परमाणु थे और एडिपिक, एडिपिक अम्ल में भी छः परमाणु थे। तो इसलिए इसके मिश्रण से जो पॉलीमर बने उसे पॉलीमर 66 का नाम दिया गया। अगर ऐसे क्वेश्चन पूछ ले कि पॉलीमर 66 क्या है, तो हम बताएंगे कि हेक्सामेथिलीन डाईएमीन और एडिपिक अम्ल का मिश्रण होता है। इसके बाद इस प्रकार प्रारंभ में जो नायलॉन का निर्माण हुआ उसे 66 पॉलीमर कहा गया। बाद में 1938 ईस्वी में इसका नाम नायलॉन रख दिया गया। तो नायलॉन का कोई शाब्दिक अर्थ नहीं होता है, बस ऐसे सुविधा के अनुसार इसका नाम ऐसे नायलॉन रख दिया। और मेन ये किसका बना होता है? 66 पॉलीमर या कह सकते हैं हेक्सामे हेक्सामेथिलीन डाईएमीन तथा एडिपिक एसिड का बना हुआ होता है। यहाँ हम इसका फार्मूला देख लेंगे। इसका फार्मूला क्या है? हेक्सामेथिलीन डाईएमीन का formula N H two C H two six N H two, ठीक है। और एडिपिक अम्ल का जो फार्मूला है वो सी डबल ओ एच फिर सी एच टू फोर फिर सी डबल ओ एच, ठीक है। ये फार्मूला याद रखिएगा, कभी-कभी हो सकता है एग्जाम में पूछ ले, हालांकि इतना टफ नहीं पूछता है। फिर अब हम देखेंगे नायलॉन का मैन्युफैक्चरिंग कैसे होती है, नायलॉन से रेशा कैसे बनता है, तंतु कैसे बनता है। तो इसमें जो पहली प्रक्रिया होती है वो होती है पॉलीमराइजेशन प्रक्रिया। कौन सी प्रक्रिया? पॉलीमराइजेशन प्रक्रिया। तो नायलॉन रेशे का निर्माण रासायनिक प्रक्रियाओं की एक जटिल श्रृंखला है। इसमें कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन को एक निश्चित एवं नियंत्रित अनुपात तथा संगठन तथा संगठनात्मक व्यवस्था में मिलाया जाता है। किस किस को मिलाया जाता है? कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन को। इन सभी तत्वों का अनुपात इस बात पर निर्भर करता है कि इससे किस प्रकार के नायलॉन का निर्माण करना है। नायलॉन निर्माण के लिए पहले कोलतार, पेट्रोलियम या अन्य रासायनिक कच्ची सामग्री से हेक्सामेथिलीन डाईएमीन तथा एडिपिक अम्ल नामक रसायनों का निर्माण किया जाता है। उसके बाद जब हेक्सामेथिलीन डाईएमीन तथा एडिपिक अम्ल बन जाता है, उसके बाद इन रसायनों के प्रयोग से बने नायलॉन साल्ट, जो नायलॉन साल्ट हमें मिलता है उसको ऑटोक्लेव में रखकर गर्म किया जाता है।
और गर्म करने से छोटे-छोटे अणु जो होते हैं वो आपस में मिलकर मिलकर अणुओं की एक बड़ी श्रृंखला में बंध जाते हैं, जिसे लीनियर सुपर पॉलीमर कहा जाता है। अगर पूछ लिया जाए कि लीनियर सुपर पॉलीमर क्या है, तो यह एक अणुओं की एक बड़ी श्रृंखला होती है जिसमें हेक्सामेथिलीन डाइएमीन तथा एडिपिक अम्ल के अणु रहते हैं। फिर इसके बाद इस लीनियर सुपर पॉलीमर को कास्टिंग व्हील, एक कास्टिंग कास्टिंग व्हील मशीन रहती है, पर बहाकर रिबन के रूप में तैयार कर लिया जाता है। तत्पश्चात इस रिबन पर ठंडा पानी डाला जाता है और जिससे यह रिबन जम जाता है। जब रिबन पर ठंडा पानी डाला जाएगा तो वह जम जाता है और फिर उसके बाद जमे हुए रिबन को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया जाता है और रिबन के यह छोटे टुकड़े फ्लैक्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? फ्लैक्स कहलाते हैं। इसके बाद अब फ्लैक्स के छोटे टुकड़ों को पिघलाकर गाढ़ा घोल बनाया जाता है और इस गाढ़े घोल को स्पिनरेट के छिद्रों से होकर गुजारा जाता है, जिससे धागा प्राप्त हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ तक हम क्या करते हैं, फ्लैक्स के जो छोटे टुकड़े जो रिबन को काट कर फ्लैक्स बनाए जाते हैं उसके छोटे छोटे टुकड़ों से हम घोल तैयार करते हैं। फिर घोल को हम स्पिरिट के छिद्रों में डालते हैं। अब आगे की प्रक्रिया हम देखते हैं कि स्पिनरेट के छिद्र से रेशा कैसे निकलता है। तो देखते हैं स्पिनरेट में से रेशा निकालना। तो फ्लैक्स के गर्म गाढ़े घोल को स्पिनरेट के छिद्रों से होकर गुजारा जाता है और धागे की बारीकी के अनुसार स्पिनरेट के छिद्रों का चुनाव किया जाता है। मतलब हमें कितना मोटा धागा चाहिए, कितना पतला धागा चाहिए, यह डिपेंड करता है कि जो स्पिनरेट है उसका छिद्र कितना बारीक है। स्पिनरेट के छिद्रों से निकलते ही हवा के संपर्क में आकर रेशे ठोस एवं कड़े हो जाते हैं। इन कड़े रेशों को कंडीशनर में से होकर गुजारा जाता है, क्योंकि रेशे जब बहुत कड़े होते हैं, बहुत टाइट होते हैं, तो उनको फिर कंडीशनर से होकर गुजारा जाता है, जिससे थोड़ा सा कोमल हो जाते हैं। यहाँ आकर रेशे थोड़े नरम हो जाते हैं या कोमल हो जाते हैं। यहीं इस पर कुछ ऐंठन देकर बट लिया जाता है, जिससे नायलॉन का सुंदर मजबूत लचीला धागा तैयार हो जाता है, जिसमें अद्वितीय चमक होती है। नायलॉन का जो धागा हमें प्राप्त होता है उसमें बहुत ज़्यादा चमक होती है, ऐसी चमक जो आंखों को चुभती है। तो इसके लिए इसकी चमक भी करने की एक प्रोसेस होती है। अब आगे देखते हैं, इसके बाद रेशों की खिंचाई या रेशों को खींचना, ड्राइंग आउट ऑफ फाइबर। जो रेशों को खींचना होता है उसको इंग्लिश में कहते हैं ड्राइंग आउट ऑफ फाइबर।
इसमें देखते हैं नायलॉन के रेशों को खींचा जाता है जिससे अपने मूल लंबाई से, क्योंकि जो स्पिरिट के छिद्र से जो धागे निकलते हैं उससे वो सात आठ गुना लंबाई में और ज़्यादा खिंच जाते हैं, तो यहाँ जिससे वह अपने मूल लंबाई से सात से आठ गुना अधिक लंबा हो जाता है। और खींचने से पूर्व नायलॉन की आणविक रचना एवं व्यवस्था फ्लैक्स के समान ही अव्यवस्थित रहती है। इसकी मजबूती, लोच, चमक एवं पारदर्शिता भी कम रहती है, लेकिन खींचने के पश्चात रेशों के अंदर की आणविक बनावट व्यवस्थित हो जाती है तथा अणु सीधे आपस में सटे हुए समानांतर एवं व्यवस्थित होकर एकहरी श्रृंखला में आबद्ध हो जाते हैं। मतलब जब तक हम रेशे को खींचते नहीं हैं तब तक उसके अणु अव्यवस्थित रूप में रहते हैं, लेकिन जब रेशे की खिंचाई हो जाती है, जब ड्राइंग उसकी हो जाती है, तो उसके खींचने के पश्चात जो उसके अणु होते हैं वो आपस में सटकर व्यवस्थित हो जाते हैं। इसके बाद रेशों का का व्यास कम हो जाता है। खींचने के पश्चात जो रेशे मोटे होते हैं वो और पतले हो जाते हैं, तो उनका व्यास कम हो जाता है और वे अत्यंत महीन एवं लंबे हो जाते हैं। आगे देखते हैं, धागे को खींचने की प्रक्रिया मशीन से की जाती है। धागे को रील पर चढ़ाया जाता है। मशीन में कई रील लगे होते हैं। प्रत्येक अगली रील की गति पहली वाली रील की गति से अधिक रहती है। जैसे अगर धागे को सात गुना खींचना है तो इसे सात नंबर वाली रील पर चढ़ाते हैं और इसकी गति पहली रील की अपेक्षा सात गुना अधिक होती है। ठीक है, इस प्रकार वांछित व्यास का धागा प्राप्त हो जाता है। मतलब जैसा धागा हमें चाहिए होता है वैसा प्राप्त हो जाता है। अगर छः गुना ज़्यादा या आठ गुना ज़्यादा व्यास का हमें चाहिए, लंबाई का चाहिए, तो उसको हम आठ नंबर वाली रील पर चढ़ाएंगे। और आठ नंबर वाली रील यह दर्शाती है कि इसके पीछे जो रील थी वो उससे सात गुना कम थी। ठीक है, इसके बाद आगे देखते हैं, नायलॉन की बारीकी का मूल्यांकन डेनियर में किया जाता है। किसमें किया जाता है? डेनियर में किया जाता है। और डेनियर का मतलब क्या होता है? डेनियर से तात्पर्य नायलॉन के धागे के वजन से है। तो डेनियर पूछा जा सकता है एग्जाम में। डेनियर क्या है? डेनियर एक यूनिट है कि जिससे नायलॉन की बारीकी का मूल्यांकन किया जाता है और यह नायलॉन के धागे के वजन से मतलब है इसका। और सबसे महीन धागा जो नायलॉन का होता है वह कितने डेनियर का होता है? तो वह बारह डेनियर का होता है। जो बारह डेनियर का धागा होता है नायलॉन का वो सबसे बारीक होता है। फिर इसके ऊपर सोलह डेनियर, अठारह डेनियर, चौदह डेनियर कुछ भी हो सकता है। ठीक है, अब अगला हम देखते हैं चमक कम करना, डिलस्टरिंग ऑफ यार्न, मतलब जो नायलॉन का धागा होता है उसकी चमक कैसे कम करते हैं। तो नायलॉन के धागे में अत्यधिक चमक होती है जो आंखों को चुभने वाली होती है, इसलिए नायलॉन के धागे पर चमक कम करने की प्रक्रिया आवश्यक रूप से की जाती है। इसके लिए टिटेनियम ऑक्साइड, बेरियम सल्फेट अथवा जिंक ऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है। ये जो टिटेनियम ऑक्साइड और बेरियम सल्फेट और जिंक ऑक्साइड, इनका प्रयोग कैसे होता है? तो जब हम घोल बनाते हैं, जो फ्लैक्स होता है नायलॉन का, फ्लैक्स का जब घोल बनाते हैं तो उसी घोल में टिटेनियम ऑक्साइड या बेरियम सल्फेट या जिंक ऑक्साइड ये मिला देते हैं, ठीक है। और इसके मिलाने की वजह से जो नायलॉन का धागा होता है उसका कलर मंद पड़ जाता है, ठीक है, उसका कलर कम हो जाता है। तो ये याद रखिएगा कि किसका यूज करते हैं इसके लिए, तो टिटेनियम ऑक्साइड, बेरियम सल्फेट या जिंक ऑक्साइड। इसके बाद एक लाइन में हम देखेंगे या कह सकते हैं एक खाका देखेंगे कि कैसे नायलॉन का वस्त्र निर्माण होता है। अभी तो हम ऊपर डिटेल में पढ़े हैं, यहाँ एक बार फिर से देखते हैं कि जो हेक्सामेथिलीन डाईएमीन होता है इसको किस में मिलाया जाता है, एडिपिक अम्ल के साथ। मतलब हेक्सामेथिलीन डाईएमीन को एडिपिक अम्ल के साथ मिलाया जाता है तो क्या बनता है, नायलॉन साल्ट बनता है। फिर उसके बाद नायलॉन साल्ट को ऑटोक्लेव में गर्म किया जाता है। क्या किया जाता है, ऑटोक्लेव में गर्म किया जाता है। फिर हमें क्या प्राप्त होता है, linear super polymer. Nylon salt को ऑटोक्लेव में गर्म करने से हमें लीनियर सुपर पॉलीमर प्राप्त होता है। उसके बाद लीनियर सुपर पॉलीमर को कास्टिंग चक्का या कास्टिंग व्हील से गुजारा जाता है, जिसके बाद से हमें नायलॉन रिबन प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है, नायलॉन रिबन प्राप्त होता है। उसके बाद नायलॉन रिबन पर ठंडा पानी डाला जाता है, जिससे रिबन जो है वह जम जाता है। क्या होता है, रिबन जम जाता है। उसके बाद जो जमा हुआ रिबन होता है उसके हम छोटे-छोटे टुकड़े काट लेते हैं और उन छोटे टुकड़ों को हम क्या कहते हैं, नायलॉन फ्लैक्स। उसके बाद फ्लैक्स को पिघलाया जाता है और फ्लैक्स को पिघलाकर क्या बनाया जाता है, गाढ़ा घोल। गाढ़े घोल को फिर स्पिनरेट के छिद्रों से गुजारा जाता है, जिससे नायलॉन का धागा प्राप्त होता है। और उसके बाद नायलॉन के धागे को जो स्पिनरेट से प्राप्त नायलॉन का धागा होता है उसको रील से, मशीन में जो रील लगी होती है उससे सात से आठ गुना खींचाई उसकी होती है, खींचा जाता है, जिससे हमें सूक्ष्म बारीक लचीला नायलॉन का धागा प्राप्त हो जाता है, जो बुनाई युक्त बुनाई के लिए उपयुक्त होता है, ठीक है। तो इतनी प्रोसेस है। इसको एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, इसमें सात पॉइंट हैं। इसको पॉइंट वाइज आप सब याद कर लीजिएगा, देख लीजिएगा। इस तरह से याद रहेगी तो इसकी कभी प्रोसेसिंग भूलेगी नहीं, और इसका सीक्वेंस भी याद रहेगा आप लोगों को कि सबसे पहले हेक्सामेथिलीन डाईअमीन को एडिपिक साल्ट के साथ ऐड करते हैं तो नायलॉन साल्ट मिलता है। फिर नायलॉन साल्ट को ऑटोक्लेव में गर्म करते हैं तो लीनियर सुपर पॉलीमर मिलता है। फिर लीनियर सुपर पॉलीमर को हम कास्टिंग चक्का से होकर गुजारते हैं तो नायलॉन का रिबन प्राप्त होता है। फिर नायलॉन के रिबन पर ठंडा पानी डालते हैं तो वह जम जाता है। फिर जमने के बाद जो रिबन होता है उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया जाता है, जिसको नायलॉन फ्लैक्स कहते हैं। फिर फ्लैक्स को पिघलाकर गाढ़ा घोल बनाया जाता है और गाढ़े घोल को नायलॉन के छिद्रों से गुजारा जाता है, जिससे नायलॉन का धागा मिलता है। उसके बाद नायलॉन का धागा को सात से आठ गुना उसको खींचा जाता है, जिससे उसकी लंबाई बढ़ जाती है और उसके अणु आपस में व्यवस्थित हो जाते हैं। उसके बाद जो सबसे लास्ट में हमें सूक्ष्म बारीक और लचीला नायलॉन का धागा प्राप्त होता है। इतनी प्रोसेस इसमें है। तो I hope आप सबको समझ में आ गया होगा इतना। अब हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नायलॉन के रेशों के प्रकार, टाइप्स ऑफ नायलॉन फाइबर। तो इसमें एक होता है एकहरे धागे, ठीक है। एकहरे धागे को बोलते हैं इंग्लिश में मोनोफिलामेंट यार्न। एकहरे धागे में एक ही रेशा होता है। धागे का व्यास स्पिनरेट के छिद्रों के व्यास पर निर्भर करता है कि हमें कितना मोटा धागा चाहिए, कितना पतला धागा चाहिए, उस प्रकार के हम स्पिनरेट का प्रयोग करते हैं। यह धागे अत्यंत महीन, सीधे, चमकदार व चिकनी सतह वाले होते हैं। इन्हें बटा नहीं जाता है। जो एकहरे धागे होते हैं इन्हें बटा नहीं जाता है, इसलिए इनकी मजबूती बहुरेशी या बटे हुए धागों से कम होती है। होजरी वस्त्र निर्माण में इनका उपयोग अधिक होता है। जो एकहरे धागे होते हैं इनका जो उपयोग, उपयोग होता है वह होजरी वस्त्र के निर्माण में होता है। इसके बाद हम देखते हैं बहुरेशीय धागे या मल्टीफिलामेंट यार्न। कई इकहरे धागों को आपस में मिलाकर, बटकर तथा ऐंठन देकर बहुरेशीय धागा बनाया जाता है। धागे जिस व्यास के बनने होते हैं उसी के अनुरूप रेशे मिलाए जाते हैं कि कितना मोटा हमें धागा बनाना है, कितना पतला हमें धागा बनाना है, उस प्रकार के रेशे को हम लेकर उसको आपस में बटते हैं, ठीक है। और यह धागे अत्यंत मजबूत, क्योंकि जो बटे हुए धागे होते हैं या जो बहुरेशी धागे होते हैं वह अत्यंत मजबूत, लचीले, कोमल होते हैं। इनमें नायलॉन के सभी गुण आ जाते हैं, ठीक है। इसके बाद अगला देखते हैं स्ट्रेच धागे।
कौन सा? स्ट्रेच धागे या स्ट्रेच यार्न। तो नायलॉन के धागों को खींचकर लंबाई में बढ़ाकर विशेष प्रक्रिया द्वारा घुघराले बनाए जाते हैं और यह धागे खींचने पर फैल जाते हैं व छोड़ देने पर पुनः घुघराले बन जाते हैं। यह धागे ही स्ट्रेच धागे कहलाते हैं। स्ट्रेच धागे वे धागे होते हैं जो घुघराले होते हैं और खींचने पे बहुत ज़्यादा फैलते हैं और छोड़ देने पर अपनी पुनः आकृति को वह प्राप्त कर लेते हैं। और इसमें जो स्ट्रेच धागे होते हैं इसमें नम्यता एवं प्रत्यास्था का अनोखा गुण समाहित होता है। इनसे क्या बनता है? जर्सी, स्लैक्स, स्ट्रेच लान वस्त्र, कार्डिगन, होजरी आदि के वस्त्र बनाए जाते हैं। जो जीन्स वगैरह पहनते हैं जो स्ट्रेचेबल होता है उसमें स्ट्रेच धागे का उपयोग किया जाता है। इसके बाद हम अगला देखेंगे कता हुआ धागा, जिसको हम बोलते हैं स्पन यार्न। तो नायलॉन के लंबे लंबे रेशों को छोटे छोटे रेशों के रूप में काट लिया जाता है और इन रेशों को, यहाँ रेशो रहेगा, इन रेशों को की लंबाई एक इंच से पाँच इंच तक होती है। इनसे कपास की तरह ही खींचकर बटकर कताई द्वारा अविरल लंबाई के धागे बनाए जाते हैं। कता हुआ धागा अत्यंत मजबूत होता है। इस धागे में नायलॉन के सभी गुण समाहित होते हैं और इसमें घिसावट व रगड़ सहने की अद्भुत क्षमता विकसित होती है। जो स्पन यार्न होते हैं उसमें रगड़ सहने की और घिसावट सहने की क्षमता विद्यमान रहती है और ये अत्यंत मजबूत होते हैं। ठीक है, इसके बाद अगला हम देखेंगे टेक्सचर धागे। कौन से टेक्सचर धागे या टेक्सचर यार्न? तो कुछ नायलॉन के रेशों में मशीन की सहायता से इनकी सतह पर छोटे-छोटे लूप या रोएं उठाए जाते हैं। ठीक है, जो वस्त्र होता है उसके ऊपर छोटे-छोटे रोएं या लूप उठाए जाते हैं। इससे वस्त्र की सुंदरता एवं मोटाई और ज़्यादा बढ़ जाती है, परंतु वजन में अत्यंत हल्के होते हैं। लूप उठाने के लिए रेशों को एक विशेष प्रकार की मशीन में से गुजारा जाता है या निकाला जाता है, जिससे धागे में लूप उठ जाते हैं। लूप मतलब फर, जैसे जो रोएदार स्वेटर वगैरह आप देखे होंगे तो छूने में भी बहुत सॉफ्ट लगते हैं, तो वही होता है लूप या रोया। तो जिससे धागे में लूप उठ जाते हैं और लूप के आकार, उसके बीच की दूरी, धागे की लंबाई, ऐठन आदि को मशीन द्वारा नियंत्रित किया जाता है। ठीक है, और ऐसे धागों से साल, कंबल या गर्मी वाले आदि कपड़े बनाए जाते हैं। तो ये हो गया टेक्सचर धागे। तो टेक्सचर धागे की बात जहाँ आएगी वहाँ क्या होगा कि उसमें रोएं तथा लूप होगा और उससे गर्म वस्त्र बनाए जाएंगे। अगला हम देखते हैं नायलॉन की विशेषताएं, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ नायलॉन।
तो इसकी दो विशेषताएं होती हैं, जैसे अन्य रेशों के हम दो दो विशेषताएं देखे हैं, एक भौतिक विशेषताएं देखे हैं और एक रासायनिक विशेषताएं देखे हैं। तो इसमें भी उसी टाइप से दो विशेषता देखेंगे। आइए पहले बात कर लेते हैं हम भौतिक विशेषता की। तो भौतिक विशेषता में पहला हम देखते हैं संगठन, कंपोजिशन, मतलब किस चीज़ का ये बना होता है नायलॉन। तो नायलॉन शब्द से किसी एक रेशा का संबोधन नहीं होता है, बल्कि नायलॉन रेशे के एक वर्ग का नाम है, ठीक है। इस वर्ग में पॉलीमाइड पॉलीमर होते हैं, जिसमें कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन रहता है। इसमें जो मुख्य तत्व होते हैं वो चार हैं, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। इसके बाद अगर हम इसकी माइक्रोस्कोपिक संरचना की बात करें कि माइक्रोस्कोप से देखने में ये कैसा दिखता है, तो इसको देखते हैं कि सूक्ष्मदर्शी इसकी रचना या माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर। इसमें सबसे पहले देख लेते हैं कि नग्न आंखों से देखने पे ये कैसा दिखता है। तो नग्न आंखों से देखने पर नायलॉन का रेशा पारदर्शी, चिकना व गोलाकार दिखाई देता है, जो सभी जगह से समान व्यास का होता है, ठीक है, एक समान व्यास का दिखाई देता है बिल्कुल बराबर। तो ये नंगी आंखों से देखने पे नायलॉन का रेशा ऐसे दिखाई देता है, लेकिन माइक्रोस्कोप से देखने पर तो इसकी दो काट होती है, एक होती है अनुप्रस्थ काट, एक होती है अनु-, अनुदैर्ध्य काट। तो अनुप्रस्थ क्या, काट क्या होता है कि खड़ी काट अगर होती है तो वो अनुप्रस्थ होती है, लेकिन लंबवत अगर हम काटते हैं तो अनुदैर्ध्य होती है, ठीक है। तो अनुप्रस्थ काट में कैसे दिखता है, तो अनुप्रस्थ काट में गोल चित्तीदार दिखाई देता है। इसका अनुदैर्ध्य काट चिकना, पारदर्शी, गोलाकार व कांच के छड़ के समान बिल-, बिल्कुल सीधा दिखाई देता है, ठीक है। तो अगर हम कहें अनुप्रस्थ काट की तो गोल चित्तीदार दिखाई देगा, लेकिन लंबवत काट की अगर हम अनुदैर्ध्य काट की बात करें तो उसमें यह पारदर्शी, गोलाकार तथा कांच के छड़ की भांति बिल्कुल सीधा दिखाई देता है। तो इसका जो माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर है इसको जरूर याद रखिएगा, कई बार कई रेश-, रेशों के बारे में पूछा गया है तो इससे क्वेश्चन बनते हैं। इसके बाद अगला हम इसकी देखते हैं भौतिक विशेषता में चमक, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं लेस्चर। तो नायलॉन का रेशा स्वभावतः अत्यधिक चमकदार होता है। इसकी चमक को कम करने के लिए वस्त्र निर्माण हेतु गाढ़े घोल में चमक कम करने वाला रासायनिक पदार्थ डाला जाता है। और वो रासायनिक पदार्थ कौन से हैं? टिटेनियम ऑक्साइड या बेरियम सल्फेट। ऐसे कुछ पदार्थ हैं जिनको इसका जो गाढ़ा घोल बनाया जाता है, जो फ्लैक्स का गाढ़ा घोल बनाया जाता है जिसको हम स्पिनरेट के छिद्र में डालकर फिर रेशा बनाते हैं, उसी में टिटेनियम ऑक्साइड या बेरियम सल्फेट इसी को मिला दिया जाता है, जिससे क्या होता है कि इसकी चमक मंद पड़ जाती है।
अब आगे हम देखेंगे, बात करेंगे मजबूती की, स्ट्रेंथ की। तो नायलॉन का धागा अत्यंत मजबूत होता है। इसकी यह मजबूती हाइड्रोजन बॉन्ड के कारण होती है। ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि नायलॉन के रेशे की मजबूती किसके कारण होती है, तो इसकी मजबूती हाइड्रोजन बॉन्ड के कारण होती है। इसलिए नायलॉन के वस्त्र हल्के परंतु अत्यंत मजबूत होते हैं। इनमें घर्षण, रगड़ तथा घिसावट सहने की असाधारण क्षमता होती है। और इसमें अब बात करते हैं हम प्रत्यास्था की, इलास्टिसिटी। तो नायलॉन के रेशों में अद्भुत प्रत्यास्था का गुण पाया जाता है। इसके वस्त्र को खींचकर फैला देने के बावजूद छोड़ देने पर पुनः अपने पूर्व आकृति प्राप्त कर लेते हैं। इसमें विलक्षण एवं असाधारण गुण गुण विद्यमान रहता है। तो प्रत्यास्था जैसा कि आप लोग जानते होंगे, पीछे भी कई टॉपिक में बताया गया है, जैसे ऊन में भी बताया गया है कि वस्त्र को खींचने के बाद जब हम उसको छोड़ते हैं तो अपनी पूर्व आकृति ग्रहण कर लेता है या जितना ज़्यादा खींचता है उसको ही हम बोलते हैं प्रत्यास्था। जैसे आप रबड़ ले लीजिए, रबड़ को ऐसे खींचेंगे तो खिंच जाएगा और जब उसको आप छोड़ेंगे तो फिर से वह अपनी पुरानी आकृति को ग्रहण कर लेता है। तो यह क्वालिटी होती है प्रत्यास्था या इलास्टिसिटी। अब हम अगला बात करते हैं प्रतिस्कंदता की या रेजिस्टेंसी की। तो जैसे प्रतिस्कंदता होता है नायलॉन में, वैसे ही प्रति जैसे प्रत्यास्था नायलॉन के रेशे में होता है, उसी प्रकार से प्रतिस्कंदता भी आ, का प्रभाव इसमें पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। तो प्रत्यास्था के समान ही प्रतिस्कंदता का गुण भी इसमें विद्यमान रहता है, मतलब रेजिस्टेंसी भी इसमें पर्याप्त भरपूर मात्रा में पाई जाती है। इसके बाद अगली हम बात करते हैं तनाव सामर्थ्य की। तो तनाव सामर्थ्य में जो है, इसमें तनाव सामर्थ्य का अद्भुत गुण पाया जाता है। इसके रेशों को तोड़ मरोड़ कर, ऐंठ कर, झुका कर अथवा टेढ़े मेढ़े रखने से भी यह नहीं टूटते हैं तथा पूर्व आकृति ग्रहण कर लेते हैं। मतलब जो नायलॉन के रेशे होते हैं या नायलॉन के रेशों से बने वस्त्र होते हैं, उनको किसी भी प्रकार से हम तोड़ मरोड़ के रख के फिर अगर छोड़ दें तो वह फिर से अपने वापस पूर्व अवस्था में आ जाएंगे, उनसे तोड़ मरोड़ का कोई उस पर सिकन नहीं आने वाली है। ठीक है, तो इसमें अद्भुत गुण रहता है तनाव तनाव सामर्थ्य का भी। अब अगले हम अगले बात करते हैं क्वालिटी की, तो ये है अवशोषकता एवं आर्द्रता प्रतिधारण क्षमता की।
तो नायलॉन में अवशोषकता का अभाव रहता है। अवशोषकता मतलब पानी सोखने की क्षमता। यह वस्त्र जल्दी भीगते नहीं हैं तथा पानी चिकनी सतह के सहारे फिसल कर बह जाता है। तो यह इनके अंदर पानी सोखने का गुण इसलिए नहीं विद्यमान रहता है क्योंकि इसके जो धागे रहते हैं, जो रेशे बहुत बारीक होते हैं और आपस में वह इतने अच्छे से या मजबूती से सटे होते हैं कि उनके बीच में कोई भी स्पेस नहीं रहता, थोड़ी सी भी जगह नहीं रहती, जिसकी वजह से ना ही अंदर पानी जा पाता है और उसकी सतह से ही फिसल जाता है। बहुत चिकनी सतह वाले होते हैं नायलॉन के वस्त्र, तो इसलिए यह पानी नहीं सोखते हैं। और इस गुण के कारण इस पे धूल गंदगी भी अंदर तक नहीं जाती, वह भी सतह के ऊपर से फिसल जाती है और इसलिए इसकी धुलाई बहुत आसान होती है। यह गुण इसकी धुलाई क्रिया के लिए अति लाभकारी होता है। नायलॉन की आर्द्रता प्रतिधारण क्षमता 11 से 12 प्रतिशत होती है। आर्द्रता प्रतिधारण क्षमता क्या होती है? तो आर्द्रता प्रतिधारण क्षमता जब वस्त्र सूख जाता है तो उसमें कितने प्रतिशत नमी रह जाती है, यह होता है आर्द्रता प्रतिधारण क्षमता। तो हर रेशे की अपनी अलग आर्द्रता प्रतिधारण क्षमता होती है। तो नायलॉन की जो आर्द्रता प्रतिधारण क्षमता है वह 11 से 12 प्रतिशत है, ठीक है। तो जो अवशोषकता होता है वह अलग चीज होता है। अवशोषकता मतलब पानी सोखने की क्षमता भीगने पे, जैसे हम वस्त्र को भिगाए तो वह कितना पानी सोख रहा है। और आर्द्रता प्रतिधारण क्षमता से मतलब है कि जब वस्त्र सूख गया हो तो उसमें नमी कितनी है, ठीक है। इसके बाद अगला हम देखते हैं सिकन प्रतिरोधकता। तो सिकन प्रतिरोधकता या इसको बोलते हैं क्रीज रेजिस्टेंस। तो नायलॉन के वस्त्र निर्माण प्रक्रिया के दौरान ही हीट सेट कर दिया जाता है, मतलब उसमें जो चुन्नट टुन्नट जो थोड़ा बहुत बनाना उनाना रहता है उसको गर्म करके हीट सेट कर दिया जाता है, जिसके बाद क्या होता है, जिससे वस्त्र मुड़ने, सिकुड़ने तथा क्रश होने जैसे गुणों से मुक्त हो जाता है। उसके बाद उसको चाहे जैसे आप मोड़ कर रख दीजिए, उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। और बाद में इसी के कारण क्योंकि हीट सेट किया गया रहता है तो इस पर कम प्रेस करने की ज़रूरत पड़ती है। अब आगे हम देख, देखेंगे ताप संवाहकता। अगर ताप संवाहकता की बात करें या हीट कंडक्टिविटी की बात करें तो नायलॉन के रेशे ताप के कुचालक होते हैं, बैड कंडक्टर होते हैं, क्योंकि इसके जो रेशे होते हैं आपस में इतने सटे हुए होते हैं कि हवा आर पार नहीं जा सकती है। तो यह ठंडी के मौसम के लिए उपयुक्त होते हैं। गर्मी के मौसम में इसको नहीं पहना जा सकता क्योंकि गर्मी में ना यह पसीना सोखते हैं ना हवा ही अंदर आने देते हैं, तो इसीलिए नायलॉन के रेशे ताप के कुचालक होते हैं। लेकिन अगर नायलॉन में हम कपास के रेशे को मिलाकर कोई वस्त्र या रेशा तैयार करते हैं या लिलन का हम रेशा मिला के कुछ तैयार करते हैं तो इसकी जो क्वालिटी होगी, जो यह ताप का मतलब ताप के जो कुचालक हैं वह सुचालक में हो जाएंगे, क्योंकि फिर उसके बाद जो रेशा इसमें मिलाएंगे हम नायलॉन के रेशे में, उसका गुण यह ग्रहण कर लेगा, ठीक है। तो अगर नायलॉन की बात करें तो कैसे होते हैं, ताप के कुचालक होते हैं और नायलॉन के वस्त्र गर्मी आर्द्र मौसम के लिए अनुकूल नहीं होते हैं। अगला हम देखते हैं श्रिंकेज या संकुचन। तो नायलॉन के वस्त्र सिकुड़ते नहीं हैं और ना ही इनकी आकार व आकृति बिगड़ती है, क्योंकि इसको एक विशेष आकार व आकृति पर पहले से ही हीट सेट कर दिया जाता है, ठीक है। हीट सेट करने की वजह से ये जैसे के तैसे बने रहते हैं, ज़्यादा सिकुड़न इनमें नहीं आती है। अब आगे हम बात करते हैं सफाई और धुलाई की। तो नायलॉन के वस्त्र चिकनी सतह वाले होते हैं, इसलिए इन पर धूल कण व गंदगियां शीघ्रता से नहीं चिपकती हैं और इसकी सफाई और धुलाई अत्यंत सरल है, दाग धब्बे आसानी से छूट जाते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें फफूंद एवं कीड़ों का प्रभाव, तो नायलॉन के वस्त्र पर फफूंदी एवं कीड़ों का कोई हानिकारक प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। तो नायलॉन पर लेकिन अगर गीली अवस्था में और पसीने वगैरह, हाँ गीली अवस्था में अगर इसको हम रख देते हैं तो हो सकता है कि फफूंदी वगैरह लग जाए, लेकिन बहुत कम चांसेस हैं, ठीक है। तो नायलॉन के वस्त्र पर ना ही कीड़ों का कोई प्रभाव पड़ता है, ना ही फफूंदी का। इसके बाद अब हम देखेंगे रासायनिक विशेषताएं, केमिकल कैरेक्टरिस्टिक। तो पहला इसमें देखते हैं अम्ल का प्रभाव, इफेक्ट ऑफ एसिड्स। तो तीव्र गर्म एवं शक्तिशाली अकार्बनिक अम्ल जैसे नाइट्रिक, सल्फ्यूरिक, हाइड्रोकोली, सल्फ्यूरिक, हाइड्रोक्लोरिक, यहाँ क्लोरिक रहेगा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल नायलॉन के रेशों को पूर्णतः नष्ट कर देते हैं, परंतु तनु ठंडे कार्बनिक अम्ल जैसे ऑक्जेलिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल आदि का इस पर कोई हानिकारक प्रभाव नहीं पड़ता है। तो जो कार्बनिक, वो भी कैसे कार्बनिक, तनु कार्बनिक अम्ल होते हैं, इनका नायलॉन पर कोई हानिकारक प्रभाव नहीं पड़ता है। लेकिन अगर तीव्र अम्ल है वो भी अकार्बनिक, तो वह रेशे के लिए नुकसानदायक है। अब क्षार की बात अगर हम करते हैं, क्षार का प्रभाव नायलॉन पर, तो नायलॉन के रेशों पर क्षार का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, अतः इसे किसी भी प्रकार के साबुन अथवा शोधक पदार्थ से धोया जा सकता है, ठीक है। कैसी भी धुलाई हम इसको कर सकते हैं, इस पर क्षार का कोई हानिकारक प्रभाव नहीं पड़ता है। इसके बाद बात हम करते हैं रंगों का प्रभाव। तो इस पर सभी रंग आसानी से चढ़ते हैं और पक्के रहते हैं। नायलॉन का रेशा प्रोटीन रेशा है, इसलिए अमीनो रंग, डिस्पर्स रंग तथा अम्लीय रंगों द्वारा रंगा जा सकता है। इसके बाद इस पे देखते हैं पसीने का प्रभाव।
तो नायलॉन के वस्त्र पसीने नहीं सोखते हैं, तो इसलिए इन पर पसीनों का कोई हानिकारक प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है, क्योंकि ये वस्त्र पसीने सोखते ही नहीं हैं। लेकिन फिर भी अगर बार-बार पसीने के संपर्क में आ, आ रहे हैं और इसको धुला भी नहीं अच्छे से जा रहा है तो थोड़ा सा कलर इसका डल हो जाता है, ठीक है, रंग पर इसके असर पड़ता है पसीने का, लेकिन वस्त्र के रेशे कमज़ोर नहीं होते हैं। इसके बाद अगला हम देखते हैं विरंजक का प्रभाव। तो तेज व शक्तिशाली ब्लीच से नायलॉन के रेशे प्रभावित होते हैं, इसलिए ब्लीच हेतु तनु घोल का प्रयोग करना चाहिए, जैसे हाइड्रोजन पराक्साइड। हाइड्रोजन पराक्साइड एक तनु घोल है, तनु ब्लीच है, तो इसका हम प्रयोग नायलॉन के लिए कर सकते हैं। तो आज ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हो गया। तो आज इतना ही, नेक्स्ट टॉपिक में हम कुछ और देखेंगे। धन्यवाद।